नमस्कार दोस्तों, study with SAGAR YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम झारखंड के विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों से रिलेटेड एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं दोस्तों, जिसको लेके आज के पहले वीडियो हम जेएसएससी उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2019 में जो प्रश्न पूछे गए थे उन सारे प्रश्नों को हम देखने वाले हैं। दोस्तों, झारखंड की तैयारी करने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है दोस्तों कि सबसे पहले आप previous year question को सॉल्व करें और देखें कि कौन से कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे गए थे, ताकि आगे आप आने वाले एग्जाम के लिए आपको एक आइडिया मिल सकेगा कि आपकी तैयारी किस प्रकार हो रही है और कौन से टॉपिक पे आपको ध्यान देने का ज़रूरत है। तो इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम jssc उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2019 में लगभग 50 प्रश्न पूछे गए थे झारखंड से, उन्हीं सारे 50 प्रश्नों को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक एक करके रिवीजन के रूप में दोस्तों। तो आप सबसे पहले दोस्तों 1 से 50 तक आप अपने कॉपी में नोट कर लें दोस्तों, और एक एक करके आप सारे आंसर को अपने कॉपी में एक एक करके लिखते चलें और लास्ट में दोस्तों आप देखें कि कितने प्रश्न आप सही कर सकें और अपना मार्क्स जो होगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर ही बताएँ। तो चलिए दोस्तों, हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो का पहला प्रश्न है हमारा कि झारखंड के उत्तर में, झारखंड के उत्तर की कौन सी जो सीमा है वो कौन से स्टेट से लगी हुई है। ऑप्शन आपके सामने दिया गया दोस्तों, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, झारखंड के उत्तर में आपका बिहार सीमा लगता है। दूसरा प्रश्न है दोस्तों आपका, सिंहभूम ट्रस्ट जोन नामक विख्यात एक सौ सड़सठ किलोमीटर के आकार की की गई महत्वपूर्ण खनिजों का भंडार गृह है जो निम्न का पारगमन करता है। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम या उपर्युक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में से सभी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा तीसरा प्रश्न है, बोकारो इस्पात संयंत्र के लिए मशहूर है जो एशिया में सबसे बड़ा है और निम्न में से किसकी सहायता से बना हुआ है। यानी कि जो बोकारो स्टील प्लांट है दोस्तों ये किसकी सहायता से बना हुआ है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सोवियत संघ यानी कि रशिया के द्वारा, या फिर अमेरिका के द्वारा, जापान या जर्मनी। तो दोस्तों जो बोकारो इस्पात संयंत्र है ये आपका सोवियत संघ यानी कि रशिया के सहायता से बना हुआ है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए। चौथा प्रश्न है दोस्तों, नीलांबर और पीताम्बर शाह नामक दोनों भाई जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान अंग्रेज के लिए मुसीबत खड़ी कर दी थी, निम्न के नेता थे। आपको बताना है कि नीलांबर और पीताम्बर आपके कौन से जनजाति से रिलेटेड थे। ऑप्शन है संथाल जनजाति, खरवार जनजाति, सबर जनजाति या इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सबर जनजाति। नीलांबर और पीताम्बर शाह नामक जो दोनों भाई थे जो एक स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े हुए थे, ये कौन से जनजाति से संबंधित थे? तो सबर जनजाति से संबंधित थे।
पांचवा प्रश्न है, पत्थर और बीड़ी के उत्पादन के उद्योग के लिए मशहूर जिला आपको बताना है कि कौन सा जिला जो पत्थर और बीड़ी के उत्पादन के लिए फेमस है। लोहरदगा, चतरा, पाकुड़ या कोडरमा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पाकुड़। अगला प्रश्न है, निम्न में से एक चित्रकला की एक शैली नहीं है। आपको बताना है इनमें से ऑप्शन में से कि कौन सी एक चित्रकला की शैली नहीं है। ऑप्शन है उरांव भित्ति चित्र, जादो पटिया, लहसुया या संथाली भित्ति चित्र। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों लहसुया, ये एक प्रकार की चित्रकला की शैली नहीं है। सातवां प्रश्न है, झारखंड भारत के समग्र खनिज संसाधनों में से लगभग कितना प्रतिशत आपका जो खनिज संसाधन है ये झारखंड में पाया जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं चालीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत या पचपन प्रतिशत। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर ए चालीस प्रतिशत। अगले प्रश्न के बढ़ते हमारा अगला प्रश्न है, झारखंड में भारत के निम्न का 26 प्रतिशत आरक्षित भंडार है। तो जो ये आरक्षित भंडार है 26 प्रतिशत, ये कौन से खनिज के लिए आरक्षित है? कोयला के लिए, तांबा अयस्क के लिए, लौह अयस्क के लिए, बॉक्साइट के लिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी लौह अयस्क। झारखंड में भारत का निम्नलिखित 26 प्रतिशत जो आरक्षित है ये लौह अयस्क के लिए आरक्षित है। नौवां प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य की साक्षरता दर बताना है। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं छिहत्तर point two four percent, sixty six point four one percent, fifty six point four two या sixty two point four one. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option number B sixty six point four one percent आपका 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य की साक्षरता दर थी। अगले प्रश्न के चलते हैं, दसवां प्रश्न है, संथा सॉरी स्थान के आधार पर निम्न में से बेमेल की पहचान करें। आपको बताना था कि इनमें से कौन बेमेल है, दसम जलप्रपात, सदनी जलप्रपात, जोन्हा जलप्रपात या पंचघाघ जलप्रपात। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आपका, ये प्रश्न उत्पाद सिपाही के प्रश्न में दोस्तों इसका आंसर गलत दिया हुआ था कि इसे हटा दिया गया था, क्योंकि दसम जल जलप्रपात ये आपका रांची में है, सदनी जलप्रपात भी रांची में है, सॉरी सदनी जलप्रपात दोस्तों गुमला में है और जोन्हा जलप्रपात आपका रांची में है और पंचघाघ जलप्रपात आपका खूंटी में है। तो इस प्रश्न को हटा दिया गया था। तो आपको सिर्फ ध्यान में रखना है कि कौन सा जलप्रपात कहाँ पे है, इससे आपको आगे के एग्जाम में फ़ायदा मिल सकता है दोस्तों। ग्यारहवें प्रश्न के ग्यारहवां प्रश्न है, मैथन बांध निम्न में से स्थित है। आपको बताना है कि मैथन जो बांध है यह कौन सा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, गिरिडीह में है, रांची में है, धनबाद में है या जमशेदपुर में है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी धनबाद में है। आपको बताना है कि अरुणा मिश्रा है एक भारतीय, अरुणा मिश्रा आपका कौन से खेल से जुड़ी हुई है, धनुर्धर है, मुक्केबाज है, भारोत्तोलक है या हॉकी खिलाड़ी है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी मुक्केबाज है।
तेरहवां प्रश्न पूछा गया था, लांस नायक अल्बर्ट एक्का की मृत्यु निम्न में से कौन से युद्ध लड़ते समय हुई थी? भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ, कारगिल युद्ध या भारत चीन युद्ध। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है? उस समय का जब 2019 में झारखंड राज्य के राज्यपाल पूछे गए थे तो इस प्रश्न का सही उत्तर था उस समय द्रौपदी मुर्मू। लेकिन अभी अगर पूछा जाएगा झारखंड राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है तो रमेश बैस। अगला प्रश्न है, कार्तिक के महीने में काले चंद्रमा के दौरान मनाया जाने वाला सबसे अधिक प्रसिद्ध पर्व कौन सा है? जावा पर्व, सरहुल पर्व, बंदना पर्व या करम पर्व? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बंदना पर्व। कार्तिक के महीने में काले चंद्रमा के दौरान मनाया जाने वाला सबसे अधिक प्रसिद्ध त्यौहार कौन सा है? वंदना त्यौहार मनाया जाता है। सोलहवां प्रश्न पूछा गया था, माह कि इन चारों में से जो जो मुख्यतः कौन सा अविवाहित जनजाति बालिकाओं के द्वारा और मुख्यतः उत्तम उर्वरता और परिवार की खातिर मनाया जाता है। इनमें से कौन सा जो त्यौहार है ये अविवाहित जनजाति बालिकाओं के द्वारा मनाया जाता है और उत्तम उर्वरता और परिवार की खातिर मनाया जाता है। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, करम, जावा, रोहिणी या वंदना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर बी, जावा पर्व। सत्रहवां प्रश्न पूछा गया था दोस्तों कि गाँव का पुजारी मिट्टी के तीन पात्र लेता है और उन्हें ताज़े पानी से भरता है। अगले दिन सवेरे वह मिट्टी के तीन पात्रों को देखता है जिसमें पानी का स्तर घट गया है। यदि पानी का स्तर घट गया है तो वह अकाल की भविष्यवाणी करता है और यदि पानी का स्तर सामान्य रहता है तो उसे उसे उत्तम वर्षा का संकेत समझा जाता है। तो ये कौन से पर्व के दौरान किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, करम पर्व, सरहुल पर्व, जावा पर्व या टूसू पर्व। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर बी, सरहुल पर्व के दौरान यह भविष्यवाणी किया जाता है। अगला प्रश्न है, सरदारी आंदोलन निम्न कारण से हुआ था। ऑप्शन आपको सामने दिए गए हैं कि सरदारी आंदोलन का कारण क्या है पूछा गया था। ईसाई धर्मांतरण तथा संसारी उरांव द्वारा आर्थिक असमानता, बेगारी लागूकारी बेगारी लागू किए जाने के विरुद्ध कृषक असंतोष था, बिचौलियों द्वारा गैर कानूनी ढंग से किराए में वृद्धि या दोनों बी और सी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों के कारण आपका सरदारी आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों, ताना भगत आंदोलन कब शुरू किया गया था? ऑप्शन है उन्नीस सौ पाँच, नाइनटीन फोर्टीन में या सत्रह सौ सड़सठ में या अठारह सौ पचास में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, पहला जनजातीय नेता जिसने अंग्रेजों के विरुद्ध हथियार उठाया था। ऑप्शन है बिरसा मुंडा, बुद्धू भगत, तिलका मांझी या इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number C, Tilka Manjhi. इक्कीसवां प्रश्न पूछा गया था दोस्तों, ये आपके करंट अफेयर से पूछे गए थे तो इसको इग्नोर करते हैं। बाईसवां प्रश्न पूछा गया था कि झारखंड की कृषि अर्थव्यवस्था की विशेषता निम्न द्वारा बताई गई है। प्रकृति पर निर्भरता, न्यून निवेश, मुख्य फसल के रूप में धान एकल फसल है, अपर्याप्त सिंचाई सुविधाएँ तथा लघु और सीमांत जोत क्षेत्र या उपर्युक्त में से सही। तो बाईसवां प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी, जो झारखंड की कृषि के जो अर्थव्यवस्था है किस पे निर्भरता बताई गई है। तो ऑप्शन नंबर ये चारों तीनों ऑप्शन सही है। तेईसवां प्रश्न है, छऊ नृत्य की तीन शैलियाँ देखने के में आती है जिनका नामकरण उनके निष्पादन स्थल के अनुरूप किया गया है। झारखंड में स्थान का नाम क्या है? मयूरभंज, पुरुलिया, सरायकेला या कोडरमा। दोस्तों जो छऊ नृत्य का तीन शैलियाँ पाई जाती है वह झारखंड में किस कौन सी शैली पाई जाती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी, सरायकेला। चौबीसवां प्रश्न है, उरांव कोम्बकट है एक क्या है? चित्रकला है, नृत्य है, भोजन है या जनजातीय आभूषण है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, उरांव कोमकट एक प्रकार का चित्रकला है। पच्चीसवां प्रश्न पूछा गया था कि झारखंड के इस लोक नृत्य का नाम एक वृक्ष के नाम पे पड़ा है, पाइका, कर्मा, छऊ या संथाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number B, Karma. Karma जो लोक नृत्य है ये एक प्रकार के वृक्ष के नाम पे पड़ा है। छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों, यह एक लोक नृत्य है जिसका निष्पादन विवाह के दौरान दूल्हे के परिवार में किया जाता है। पाइका, छऊ, डमकच या लहसुआ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, डमकच। सत्ताईसवां प्रश्न है, निम्न में से एक भारतीय आर्य भाषा नहीं है। आपको बताना है कि कौन सी एक भारतीय आर्य भाषा नहीं है। अंगिका, नागपुरी, कोरवा या सादरी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कोरवा। अट्ठाईसवां प्रश्न है, संथाली लिपि ओलचिकी का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है आप पंडित रघुनाथ मुर्मू, ब्योमकेश चक्रवर्ती, डॉक्टर नारायण उरांव या फ्रांसिस एक्का। आपको बताना है कि जो संथाली लिपि ओलचिकी है इसका आविष्कार किसने किया था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर ए, पंडित रघुनाथ मुर्मू के द्वारा ओलचिकी का आविष्कार किया गया था। उनतीसवां है, अबरक की खानें अधिकतर निम्न में से किस जिले में पाई जाती है? गिरिडीह, कोडरमा, दुमका या इन ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों डिस्ट्रिक्ट में आपका अबरक की खानें अधिकतर पाई जाती है।
तीसवां प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? खूंटी, लातेहार, पाकुड़ या लोहरदगा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन में डी लोहरदगा। इकतीसवां प्रश्न था दोस्तों कि मुख्यमंत्री रघुवर दास द्वारा प्रारंभ की गई सौभाग्य योजना का उद्देश्य झारखंड राज्य के आसपास के सभी गांवों को उपलब्ध कराना था। तो क्या उपलब्ध करवाना था सौभाग्य योजना के द्वारा? पेयजल, बिजली, सुलभ शौचालय या बालिकाओं को मुफ्त शिक्षा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों जो सौभाग्य योजना जो दिया जा रहा था इसमें बिजली आपका दिया जा रहा था, आसपास के गांवों को उपलब्ध कराया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। बत्तीसवां प्रश्न है, लाल की घाटी के नाम से विख्यात चुटुपाली घाटी किस जिले में स्थित है? रामगढ़ में है, खूंटी में है, गुमला में है, लोहरदगा में है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए रामगढ़ में है। जो चुटुपाली घाटी है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आता है? तो रामगढ़ के अंतर्गत आता है। तैंतीसवां प्रश्न में आपको गलत जोड़े की पहचान करें कि कौन सा जो ये सारे मंदिर जो दिए गए हैं कौन से जिले में है, ये गलत पहचान करने बोला गया था। तो बैद्यनाथ मंदिर ये आपका देवघर में, ये सही है। हल्दी घाटी मंदिर ये गुमला में है तो ये भी सही है। जगन्नाथ मंदिर ये रांची में है तो ये भी सही भी है। तपोवन आपका रामगढ़ में नहीं है तो ये आपका गलत है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी। चौंतीसवां प्रश्न है दोस्तों, अभिलिखित वन क्षेत्र झारखंड के भौगोलिक क्षेत्र का निर्माण करता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी, उनतीस पॉइंट सिक्स वन परसेंट आपका झारखंड में वन क्षेत्र का परसेंटेज है। पैंतीसवां प्रश्न है, झारखंड में वन कोटियां हैं, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ी या उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ी, उप उष्णकटिबंधीय विस्तृत पर्वतीय वन या ये सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ये सभी प्रकार के वन आपके झारखंड में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। छत्तीसवां प्रश्न है, लावालौंग वन्यजीव अभ्यारण्य निम्न के भीतर स्थित है। आपका जो लावालौंग वन्यजीव अभ्यारण्य है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आता है? देवघर जिला, चतरा जिला, बोकारो जिला या गढ़वा जिला? तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी चतरा जिला के अंतर्गत आता है आपका लावालौंग वन्यजीव अभ्यारण्य। सैंतीसवां प्रश्न है आपका कि झारखंड राज्य निर्माण के बाद से उनमें से राष्ट्रपति शासन कितनी बार लागू हुआ है? दो बार, तीन बार, चार बार या पाँच बार? तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर बी तीन बार। आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएँ कि झारखंड राज्य के निर्माण के बाद सबसे पहला राष्ट्रपति शासन कौन से ईयर में लगाया गया था।
अड़तीसवां प्रश्न है, झारखंड राज्य का कृषि योग्य क्षेत्र है अड़तालीस लाख हेक्टेयर, अड़तीस लाख हेक्टेयर, उन्यासी लाख हेक्टेयर या उनसठ लाख हेक्टेयर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अड़तीस लाख हेक्टेयर जो है झारखंड राज्य में कृषि योग्य क्षेत्र है। चालीसवां प्रश्न है, झारखंड कृषि का प्रदर्शन है राष्ट्रीय औसत से बहुत उच्चतर, राष्ट्रीय औसत से बहुत निम्न, राष्ट्रीय औसत से एकदम बराबर या राष्ट्रीय औसत के मामूली ऊपर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय औसत के बहुत निम्न है। चालीसवां प्रश्न जो दोस्तों कि झारखंड में नकदी फसल के लिए प्रयुक्त जोते हुए क्षेत्र का हिस्सा है। आपको बताना है कि नकदी फसल के लिए कितना एरिया में आपका ये नकदी फसल उगाया जाता है। ऑप्शन है पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत, दस प्रतिशत या पाँच प्रतिशत। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, पाँच प्रतिशत। नवीकरणीय ऊर्जा के विकास के लिए झारखंड में कौन सी एजेंसी की स्थापना किया गया है? J S P C B, J S C C A U, J R E D A, J P D R E A. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, JREDA, J R E D A. तो इस, इसका जो फुल फॉर्म है दोस्तों आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर ही लिख के बताएँ कि जरेडा का फुल फॉर्म क्या होता है। बयालीसवां प्रश्न दोस्तों ये आपका करंट अफेयर से पूछा था। तैंतालीसवां प्रश्न हम देखते हैं कि झारखंड के दामोदर नदी का उद्गम स्थल आपको बताना है। गुप्त गंगा पर्वत, चित्र देवघर का त्रिकूट पर्वत, पद्मा हजारीबाग या लातेहार छोटा नागपुर पठार। तो दामोदर नदी का जो उद्गम स्थल है दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर डी, लातेहार या छोटा नागपुर पठार से अभी इसका उद्गम होता है। चौवालीसवां प्रश्न को देखते हैं, खिलाड़ियों को उनके खेलों के अनुसार बेमेल की पहचान करें। ऑप्शन है दीपिका कुमारी तीरंदाजी से है, सही है। महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट से जुड़े हुए हैं, सही है। प्रतिमा कुमारी कुश्ती से है, जयपाल सिंह मुंडा हॉकी से है, ये भी सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाता है? ऑप्शन नंबर सी, कुश्ती। तो प्रतिमा कुमारी कुश्ती से आपका जुड़ी हुई नहीं है। पैंतालीसवां प्रश्न देखते हैं, निम्न में से एक ने 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता था। आपको बताना है कि 2010 के राष्ट्रमंडल खेल में कौन जो है सो गोल्ड मेडल जीते थे। मिसाल बेंजामिन लकड़ा, दीपिका कुमारी, लक्ष्मी पांड्या या फिर प्रतिमा कुमारी। इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, दीपिका कुमारी ने 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में गोल्ड जीती थी। छियालीसवां प्रश्न है दोस्तों, J E ji R A S का इसका आपका फुल फॉर्म पूछा था। तो इसका सीधा सा आंसर बता देते हैं दोस्तों, इसका आपका जो ऑप्शन है सो ये इसका सही उत्तर है Jharkhand online government receipt accounting system, ये इसका फुल फॉर्म होता है।
फोर्टी सेवन नंबर प्रश्न है, देश में उत्पादित समग्र इस्पात में से झारखंड लगभग कितने प्रतिशत इस्पात का उत्पादन कर रहा है? चालीस से पचास प्रतिशत, दस से पंद्रह प्रतिशत, बीस से पच्चीस प्रतिशत या तीस से चालीस प्रतिशत। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, बीस से पच्चीस प्रतिशत इस्पात का उत्पादन कर रहा है। अड़तालीसवां प्रश्न है कि झारखंड राज्य का राजकीय पशु पूछा गया था, हाथी, शेर, हिरन, अजगर। इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर ए, हाथी। उनचासवां नंबर प्रश्न है कि विश्व कौशल शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ आयोजित किया गया था? धनबाद में, जमशेदपुर में, रांची में, बोकारो में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, रांची में आपका विश्व कौशल शिखर सम्मेलन 2019 आयोजन किया गया था। पचासवां प्रश्न है कि इन्हें हाल ही में 2019 वर्ष के लिए Laureus sports for good awards प्राप्त हुआ है। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, एक झारखंड स्थित एनजीओ युवा नाम का एनजीओ है, उसे आपका 2019 में Laureus sports for good award का प्राप्त हुआ था। तो दोस्तों इस तरह से हमने 50 प्रश्न टोटल कंप्लीट किए हैं। झारखंड उत्पाद सिपाही 2019 के प्रीवियस ईयर में पूछा गया था। तो इसी तरह के अगर सीरीज़ आपको पसंद आ रहे होंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको चाहिए सेट वाइज या एक एक एग्जाम करके, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएँ। वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।